प्यारे विद्यार्थियों, आज हम स्वप्न वासवदत्तम नाटक के चतुर्थ, पंचम एवं षष्ठ अंक का कथासार का अध्ययन करेंगे। महाकवि भास के तेरह नाटकों में स्वप्न वासवदत्तम सबसे अद्वितीय नाटक है। इससे पूर्व उन्होंने प्रतिज्ञा योगंध्रा नाटक की रचना की है, जिसे स्वप्न वासवदत्तम का पूर्वार्ध माना जाता है। इससे एक से तीन अंकों की कथावस्तु हमने पहले अध्ययन की है। आज हम चतुर्थ, पंचम एवं षष्ठ अंक की कथावस्तु का अध्ययन करेंगे। चतुर्थ अंक के आरंभ में विदूषक राजा उदयन के विवाह पर अति प्रसन्नता प्रकट करता है तथा स्वयं मंदाग्नि रोग हो जाने से चिंता व्यक्त करता है। मंदाग्नि रोग से भोजन में रुचि नहीं होती है और विदूषक भोजन भट्ट होता है, भोजन प्रिय होता है, इसलिए वह थोड़ा सा खिन्न महसूस कर रहा है। पद्मावती, वासवदत्ता तथा चेटी प्रमदवन में आती हैं। वहाँ शेफालिका के फूलों की समृद्धि देखकर पद्मावती अत्यंत प्रसन्न होती है और वह राजा उदयन को वह फूल दिखाकर उनसे सम्मानित होना चाहती है। वार्तालाप प्रसंग में पद्मावती राजा उदयन के प्रति असीम अनुराग प्रकट करती है। उसी समय राजा उदयन एवं विदूषक भी वहाँ आते हैं। अवंतिका पर पुरुष दर्शन नहीं करती, अतः वे सभी माधवी लता मंडप में छुप जाती हैं। शरद ऋतु की तीव्र एवं असह्य धूप से बचने हेतु राजा एवं विदूषक भी लता मंडप में प्रवेश करना चाहते हैं, किंतु चेंटी द्वारा भौरों को उड़ाकर उन्हें अंदर आने से रोका जाता है और वे वहीं शिलातल पर बैठकर पद्मावती की प्रतीक्षा करते हैं। एकांत देखकर विदूषक राजा से पूछता है कि वासवदत्ता और पद्मावती में से कौन अधिक प्रिय है।
उदयन पहले उत्तर देने से आनाकानी करता है, लेकिन विदूषक कहता है कि एक पास में नहीं है और एक मर गई है, अतः आप निश्चिंत होकर के कहिए, जबकि वस्तुस्थिति यही है कि दोनों ही वासवदत्ता एवं पद्मावती इस राजा उदयन और विदूषक के वार्तालाप को सुन रहे होते हैं। विदूषक के द्वारा आग्रह पर राजा कहता है कि यद्यपि पद्मावती रूपशील तथा प्रीति में मुझे विशेष प्रिय है, किंतु वासवदत्ता में अनुरक्त मेरे मन को खींच नहीं पाती है। राजा भी विदूषक से यही प्रश्न पूछता है और विदूषक भी वासवदत्ता को अधिक प्रिय बताता है। राजा को वासवदत्ता की स्मृति हो जाने पर उसके साथ में बिताए हुए क्षणों को स्मरण कर वह आँखों से आँसू बहाने लगता है। तभी विदूषक उसके मुख धोने हेतु पानी लेने के लिए चला जाता है। अवसर देखकर वासवदत्ता पद्मावती को राजा के पास भेज देती है और स्वयं वहाँ से निकल जाती है। पद्मावती द्वारा अश्रु का कारण पूछने पर विदूषक बताता है कि काश पुष्प के परागकण आँखों में गिरने से आँसू आ गए हैं और विदूषक उदयन को मगध राज्य के उत्सव में सम्मिलित होने का स्मरण कराकर वहाँ से चल देता है। सभी वहाँ से चले जाते हैं और चतुर्थ अंक की समाप्ति हो जाती है। नाटक का पंचम अंक सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसकी कथावस्तु के आधार पर ही नाटक का नामकरण किया गया है स्वप्न वासवदत्तम। पद्मिनिका तथा मधुकरिका इन दो चेटियों के वार्तालाप से यह ज्ञात होता है कि राजकुमारी पद्मावती शिरोवेदना से पीड़ित है तथा उसकी शैया समुद्र ग्रह में बिछाई गई है। पद्मिनिका स्वयं वसंत को ढूंढकर राजा के पास भी यह समाचार भिजवा देती है और मधुकरिका को वासवदत्ता को बुलाने हेतु भेज देती है। पद्मावती की शिरोवेदना के समाचार को सुनकर राजा उदयन विदूषक के साथ समुद्र ग्रह पहुँचता है। वहाँ पद्मावती की प्रतीक्षा करता हुआ उसके शैया पर लेट जाता है। विदूषक द्वारा कही जा रही कथा सुनते हुए राजा को नींद आ जाती है। विदूषक कंबल लेने चला जाता है।
तभी पद्मावती की अस्वस्थता को जानकर वासवदत्ता भी समुद्र गृह पहुँचती है। दीपक के क्षीण प्रकाश के कारण वह राजा को पहचान नहीं पाती और वासवदत्ता उदयन को ही पद्मावती समझकर उसके पास बैठ जाती है और तदनंतर सखी स्नेहवश उसके पास सो जाती है। उदयन स्वप्न में वासवदत्ता को देखकर उसे पुकारता है। वासवदत्ता चौंक जाती है। राजा स्वप्न देख रहा है, यह जानकर वह कुछ क्षण रुक जाती है। राजा स्वप्न में वासवदत्ता से प्रणय भरे प्रश्न पूछता है। वासवदत्ता उसका उत्तर देती है। किसी के देख लेने के भय से वासवदत्ता वहाँ से जाना चाहती है, लेकिन जाने से पूर्व राजा उदयन के शैया से लटके हुए हाथ को पुनः शैया पर रख कर जाती है। वासवदत्ता के स्पर्श को प्राप्त कर राजा नींद से जाग जाता है और उसे पकड़ने का प्रयत्न करता है, किंतु द्वार पक्ष के द्वारा ताड़ित होने पर वह रुक जाता है और वासवदत्ता वहाँ से चली जाती है। विदूषक के आने पर उदयन वासवदत्ता के जीवित होने का प्रमाण देता है, किंतु विदूषक उसे स्वप्न में किसी यक्षिणी के दर्शन का बहाना बताता है और राजा को मिथ्या ज्ञान हुआ है ऐसा कहता है। कंचुकी महाराज दर्शन का संदेश सुनाता है कि आपके सेनापति रुमणवान विशाल सैन्य समूह के साथ शत्रु आरुणि के ऊपर आक्रमण करने के लिए तैयार हैं। हमारी चतुरंगिनी सेना भी तैयार है, अतः आप युद्ध के लिए तैयार हो जाइए। राजा अपने मित्र विदूषक के साथ में उत्साहपूर्वक रंगमंच से निकलता है और पंचम अंक की समाप्ति हो जाती है। षष्ठ अंक में राजा उदयन ने अपने शत्रु आरुणि को परास्त कर लिया है और अपना खोया हुआ राज्य पुनः प्राप्त कर लिया है और वह पद्मावती के साथ पुनः कौशाम्बी पहुँच गया है।
महाराज महासेन प्रद्योत के पास से रेभ्यस गोत्रीय कांचुकीय तथा महारानी अंगारवती द्वारा प्रेषित वसुंधरा नामक वासवदत्ता की दाइमा उसका बधाई संदेश तथा उदयन और वासवदत्ता का काल्पनिक विवाह चित्रफलक लेकर उपस्थित होते हैं। राजा उदयन को सूर्याभिमुख प्रसाद में वासवदत्ता की अत्यंत प्रिय घोषवती वीणा की प्राप्ति का समाचार मिलता है। वीणा को देखकर राजा वासवदत्ता की याद में व्याकुल होकर विलाप करता है। विदूषक उसे सांत्वना देकर उस वीणा को ठीक कराने हेतु भेजता है और राजा उदयन पुनः सूर्याभिमुख प्रसाद में बैठता है। प्रतिहारी विजया कंचुकी एवं वसुंधरा के आने की सूचना राजा उदयन को देती है। पद्मावती के साथ सशंकित मन से राजा उदयन उनसे भेंट करता है। कंचुकी महासेन के संदेश को सुनाता है तथा वसुंधरा अंगारवती के संदेश को सुनाती है। उदयन एवं वासवदत्ता की चित्रफलक पर काल्पनिक विवाह संपन्न कराने वाले उस चित्र को राजा को भेंट करती है। पद्मावती चित्र में वासवदत्ता को देखकर कहती है कि ऐसी ही एक स्त्री मेरे विवाह से पूर्व किसी ब्राह्मण के द्वारा अपनी बहन बताकर मेरे पास धरोहर के रूप में रखा था। इसके पति विदेश में है और वह पर पुरुष दर्शन नहीं करती। उसी समय योगंद्रायण भी अपनी धरोहर को लेने के लिए पद्मावती के पास उपस्थित हो जाता है। अवंतिका वेशधारिणी वासवदत्ता को लाया जाता है और धरोहर को लौटा दिया जाता है। दाइमा वसुंधरा द्वारा वासवदत्ता को पहचान लिया जाता है। राजा घूंघट हटाने हेतु कहता है, अवसर देखकर योगेंद्रायण भी अपने परिव्राजक वेश को हटाकर राजा का जयघोष करता है। वासवदत्ता भी जयघोष कर प्रकट हो जाती है। यह देख राजा आश्चर्यचकित हो जाता है। पद्मावती वासवदत्ता का प्रमाण देती है। योगेंद्रायण राजा से क्षमा याचना करता है और मंत्रियों सहित राज्य हितार्थ बनाई गई संपूर्ण योजना की जानकारी देता है।
यह सुखद समाचार सुनाने हेतु राजा सपरिवार उज्जैनी जाने हेतु उद्यत हो जाता है और भरत वाक्य के साथ में नाटक की समाप्ति हो जाती है। इस छह अंकों के इस नाटक में नायक और नायिका के वियोग एवं पुनर्मिलन के साथ में नाटक की सुखद समाप्ति होती है।